Hey, so hello everyone, this is Aakash Kandoi and I hope every one of you is doing absolutely amazing. Sir, FR May 24, new syllabus, MCQs, changes, ऊपर से नवंबर 23 का पेपर ऐसा कैसे प्रिपेयर करें सर, डर लग रहा है। भाई तुमको डरने की जरूरत है ही नहीं। ए, हाँ मैं मानता हूँ, चलो न्यू सिलेबस बढ़ाते ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या ही हो जाएगा, है ना, लेकिन मैं बताऊँ एफआर में सब्सटेंशियली ज्यादा कुछ चेंज हुआ ही नहीं है। इंडेस तो इंडेस ही रहने वाले। तो सर फिर हम कैसे प्रिपेयर करें, गाइडेंस दो। जो छोटे मोटे चेंजेस हुए, एक का तो टॉपिक ऐड हुए, क्या ऐड हुआ क्या लेस हुआ, सब एक बार बता दो ना सर। तो पूरा बताऊंगा चेंजेस, उसके नोट्स कैसे मिलेंगे, MCQs कैसे टैकल करना है, कैसे प्रैक्टिस करना है, एफआर का प्लानर 10 दिन में एफआर को रिवाइज कैसे करना है, कौन से टॉपिक को किस दिन पे पढ़ना है। उसके अलावा क्लासेस वापस लेने की जरूरत है क्या? मैं ऑनेस्टली बोलूं पहले ढंग से कर रखा है तो नहीं लेने की जरूरत है, ठीक है, पहले ढंग से नहीं कर रखा है तो उसकी बात करते हैं अपन। उसके अलावा एफआर को रिवाइज कैसे करेंगे सर, रिवीजन वीडियोस वगैरह देखे नहीं देखे, क्या करें, है ना। और जो बेसिक बेसिक आपको नॉलेज में देना चाहूंगा वो सब आपको देने का कोशिश करूंगा, बट वीडियो को प्लीज स्टार्ट टू एंड पूरा देखना। उसके अलावा सब्सक्राइब किए बिना देखोगे, एक फ्री का सब्सक्राइब बटन दबा दो तो उससे आपको मजा ही आ जाएगा और मेरे को भी मजा ही आ जाएगा। चलो तो फटाफट से डिस्कशन शुरू करते हैं। एफ आर मे 24 में किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है। सबसे पहली बात रही एफआर के चेंजेस की, तो मैं बता दूं अगर आपने मेरा fast track batch, exam oriented batch या कोई भी पुराना रेगुलर बैच ले रखा है तो ये जो भी चेंजेस है along with the relevant videos वो आपके गूगल ड्राइव पे मैं अपडेट कर चुका हूँ। एफआर अमेंडमेंट नाम से एक फोल्डर होगा, ठीक है, वो अमेंडमेंट फोल्डर में आपको नोट्स वीडियोस जो भी है वो सब डालता हुआ चलूंगा मैं। सर हमने आपसे लेक्चर्स नहीं लिए, फिर हम कैसे एक्सेस करें, तो टेंशन मत लो, इसके जो नोट्स है मैं ऑलरेडी डाल चुका था। नोट्स मैंने अपने टेलीग्राम पे कुछ महीने भर पहले शेयर किए थे, मैं दोबारा शेयर कर दूंगा, ठीक है, आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। नोट्स कुछ इस प्रकार दिखते हैं, जहां मैंने बता रखा है कि जैसे न्यू सिलेबस के पहले मेरी एडिशन 6 थी, वहां से लेकर एडिशन 7 में क्या चेंज हुआ है। टेंशन मत लो, कोई दूसरी किताब से भी रेफर करे तो भी ये पीडीएफ काम आ जाएगा, ठीक है। इसके अंदर सबसे पहले मैं बता रखा है कि क्या क्या चेंज हुआ है। तो कुछ तो इंडेस में ना, कुछ कुछ इंडेस में कुछ इन्होंने क्वेश्चंस ऑल्टर कर दिए, कुछ क्वेश्चन डिलीट कर दिए, है ना, तो वो सब भी मैंने डाल रखा है, कुछ क्वेश्चन ऐड किए हैं वो सब भी मैंने ले रखा है इसके अंदर। उसके अलावा कुछ डिफरेंसेस वगैरह कंसिडर किए इन्होंने, difference between AS and AS, बराबर, क्या सबके नहीं पढ़ने, वो कुछ तीन के ही पढ़ने। तो जब आप नोट्स देखोगे आपको नोट्स के अंदर ये भी मिल जाएंगे। उसके अलावा दो थियरी टॉपिक्स ऐड किए, एथिक्स और टेक्नोलॉजी, इसके बदले सीएसआर और इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग नामक जो टॉपिक है वो निकाल भी दिए हैं। हाँ, एक और टॉपिक है रोड मैप, जो अपना स्केड्यूल 3 का बेसिक टॉपिक होता था वो icai ने पहले उस पर कोई क्वेश्चन नहीं कर रखे थे, अब उसमें क्वेश्चन इंसर्ट कर दिया, तो वो भी मैंने कवर कर रखा है इसके अंदर। आप देखोगे ना तो आपको दिखेगा, देखो इधर रोड मैप वगैरह पे जो क्वेश्चन है वो। फिर जैसे मैंने बताया चैप्टर वाइज कौन से क्वेश्चन ऐड हुए, कौन सा क्वेश्चन को रेक्टिफाई वगैरह हुआ है क्या, है ना। जैसे इंडेक्स 12 में एक क्वेश्चन ऐड हुआ है तो मैंने लिखा है न्यूली एडेड, बराबर। फिर इंडेक्स 12 में difference between AS Ind AS भी ऐड हुआ है तो वो भी मैंने लिख रखा है। ये नोट्स आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, ठीक है। मैं वापस से शेयर कर दूंगा, वैसे मैंने महीने भर पहले शेयर किया था, वापस से शेयर कर दूंगा आप सबके लिए।
बिंदास कवर कर लो आराम से, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सर इसके वीडियोस वगैरह तो टेंशन मतलब मैं कोशिश करूंगा, जैसे जो भी रेलिवेंट स्मॉल स्मॉल क्लिप्स कुछ हो गए, रिवीजन वीडियोस हो गए, इसके ऊपर मैं डालने का कोशिश करूंगा आपके लिए, ठीक है। आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, but to be honest substantial इतना कुछ नहीं है, ठीक है, तो वो कवर हो जाएगा आराम से। सर MCQs कैसे करें, चेंजेस का क्लियर है सबको, ठीक है, ठीक है। सर MCQs कैसे करें, है ना, मैं बताऊं, MCQ is a by product, मैं बहुत बार बोल चुका हूं, MCQ is a by product. तो पहले अपना कंटेंट कवर कर लो, कंसेप्ट नॉर्मल जैसे पढ़ रहे थे वैसे ही पढ़ो, कोई हवाबाजी करने का जरूरत नहीं है। सर एक एक वर्ड ध्यान से पढ़ो क्या, जितना याद रहेगा उतना पढ़ो, जैसे पहले पढ़ रहे थे वैसे पढ़ो, पढ़ने के अप्रोच में आपको कोई चेंज करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। नॉर्मली आप पढ़ाई करो, ठीक है, जो अपने कंसेप्ट नोट्स है, जो क्वेश्चन बैंक है, क्वेश्चन प्रॉपर्ली सॉल्व करो, जो आपने पहली बार में जितने हो सके उतने क्वेश्चन करो, फिर नेक्स्ट टाइम में राइटिंग प्रैक्टिस करो, जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है, बड़े क्वेश्चन है उनकी, ठीक है, ये पहले कर लो आप, ये आपका बेसिक चीज है MCQs के लिए। लेकिन सर एमसीक्यू प्रैक्टिस करने तो कैसे करें, टेंशन मतलब मैं by the month of Jan end मैं यूनिवर्सली सबके लिए कुछ MCQs का मटेरियल लॉन्च करूंगा, जिसमें दो तरह के MCQs होंगे। एक हो गया icai के MCQs, ठीक है, icai ने अपने पोर्टल पे डाल रखे हैं, अगर आप icai की वेबसाइट पे visit करोगे, स्टूडेंट लॉगिन में जाना, स्टूडेंट लॉगिन में आपको हर सब्जेक्ट के कुछ MCQs मिलेंगे, वहां आप जाके प्रैक्टिस कर सकते हो। मैं वो MCQs कंसिडर कर लूंगा, उसके अलावा कुछ हर चैप्टर में थोड़े थोड़े एक्स्ट्रा MCQs दे दूंगा। देखो अब मैं जितने भी एक्स्ट्रा दूं वो कम है, क्योंकि यार उसका फिर लिमिट नहीं है ना, मैं हजार एमसीक्यू एक्स्ट्रा दे दूंगा वो तुम करते रह जाओगे, तो इसमें जितना करो कम है, क्योंकि एफआर का सिलेबस वैसे थोड़ा सा बड़ा है, तो तुम मेन इस पर फोकस करो, और मुझे ऐसा लगता है जो icai ने दिया उतना प्रैक्टिस करो, बाकी भाई आप कंसेप्ट के बेस पर बना पाओगे MCQs. देखो उसको अगर ऐसा कुछ ट्रिकी पूछना ना तो तुम कितना ही पढ़ लो वैसे भी तुम नहीं कर पाओगे, तो अपने को वो एक आध दो ट्रिकी एमसीक्यू पूछेगा, उसके चक्कर में पूरा महाभारत खड़ा नहीं करना है, वो बाकी जो तुमको पूछेगा वो यहीं से पूछेगा जो तुम पढ़ोगे नॉर्मली, तो तुम उसको टैकल कर पाओगे। जैसे अभी एफआर और एएफएम में अभी आया है, ऑडिट में था ना पहले से, डीटीआईटी में था ना पहले से, कर ही रहे थे ना, तुम समझ रहे हो क्या? तो ऐसा कुछ पहाड़ तोड़ने का तुमको जरूरत नहीं है, नॉर्मल प्रैक्टिस करो, लेकिन अपने बेसिक स्ट्रांग रखो। अभी ये मत करना कि चैप्टर छोड़ दूं क्या, ये कर दूं क्या, जो चैप्टर छोड़ोगे उसी में से आ जाएगा। और मुझे लगता है जो एमसीक्यू बनाएंगे ना, वो आपकी क्वेश्चन बैंक के जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है, बड़े बड़े क्वेश्चन है, उसी को तोड़ मरोड़ के आप उन एमसीक्यू के अंदर पूछ लेंगे, तो वो अच्छे से कवर करना, ठीक है। बट रेस्ट एश्योर्ड इसका कुछ मटेरियल मैं जैन एंड तक जरूर शेयर करूंगा, वो भी टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। टेलीग्राम पे जो शेयर करूंगा उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज भाई टेलीग्राम ज्वाइन करके रख लेना, ठीक है। अब सर एफआर को प्लान किस तरीके से करें, एफआर को रिवाइज कैसे करें? देखो अगर आपने एफआर पहले अच्छे से कर रखा है, अब रिवाइज करने की प्रॉब्लम है, तो है ना, काफी बच्चे पूछते हैं सर एफआर पहले अच्छे से करता वापस क्लास ले लूं क्या? देखो क्लास लेने का जरूरत नहीं, अगर अच्छे से कर रखा है तो। अगर तमीज से नहीं कर रखा है, आपको पता है कि आप देखो अंदर से जवाब अपने को पता होता है, कर रखा है नहीं कर रखा है। अगर पहले ढंग से कर रखा है, क्लासेस अटेंड करी थी तभी अच्छे से रिवाइज किया था, नोट्स अच्छे से बनाए थे, हाँ राइटिंग प्रैक्टिस में उस समय कमी रहेगी तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी वो करो ना, सेल्फ सेल्फ स्टडी करो, अभी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो दस दिन का एक Revision Planner है, मैंने वो भी कुछ दिनों पहले टेलीग्राम पे शेयर किया था, मैं एक बार आपको दिखा भी देता हूं कि किस किस तरीके से दिखता है वो।
देखो ये रहा आपका Revision Planner जो मैंने टेलीग्राम पे शेयर किया था, मैं दोबारा शेयर कर दूंगा आपके लिए, जहां मैंने डे वाइज बता रखा है कि एक दिन में कितना पढ़ना चाहिए। अब ये टाइम डिपेंड करेगा कि आपने पहले कितना अच्छे से कर रखा है। अगर पहले बहुत अच्छे से कर रखा है तो इससे भी कम समय लग जाएगा। हाँ, कोई टॉपिक में वीक रह गए थे, कोई टॉपिक छोड़ रखा है तो ज्यादा समय लगेगा, बट ऊपर नीचे मोटा मोटी एक बेस तो मालूम पड़ गया आपको कितना समय देना है, क्या देना है, तो accordingly you can tweak it. दस से बारह दिन में आपका एफआर पूरा रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। मैंने पूरा दे रखा है और साथ में ना मैंने एक ट्रैकर भी शेयर करके रखा है आपके लिए, ठीक है, कि मतलब जो टारगेट मैंने दिया कंप्लीट किया क्या, कितना टाइम लगा, कंप्लीट किया क्या, कितना टाइम लगा, तो आप अपने हिसाब से उसको मॉडिफाई कर सकते हो। बट मैंने एक बेस प्लानर दे रखा है जहाँ दस से बारह दिन में आप आराम से एफआर रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। इसका प्लानर भी मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ये सब आपको मेरे टेलीग्राम पे फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा सर क्लासेस वापस लूँ क्या, है ना, तो सीधी सी बात, पहले अच्छे से कर रखिए तो नहीं लेने का जरूरत। और अगर अभी लोगे, अगर अभी आपको लगता भी है कि आपको नीड है, तो मैं पहले ही बता दूं, प्लीज मेरा एक FR exam oriented fast track के नाम से है, वो लेना, ठीक है। मुझे काफी बचते पूछते सर रेगुलर ले लूँ क्या? देखो अगर मई 24 में अटेम्प्ट हो तो रेगुलर मत लेना। अगर आपका हाँ लेटर अटेम्प्ट है मई 25 नवंबर 25 तो आप रेगुलर देख सकते हो। लेकिन अगर आपका अटेम्प्ट अभी छः आठ महीने में आने वाला है या दो तीन महीने में आने वाला है मई 24 नवंबर 24 में, you can consider this batch बिंदास, ठीक है। मुझे लगता है देखो instead of putting 250 hours in classes, put 150 hours in classes and 100 hours self study, वो बेटर कॉम्बिनेशन है अभी के टाइम पे, क्योंकि सेल्फ स्टडी भी इंपॉर्टेंट है, क्लासेस इंपॉर्टेंट है। देखो मैं तो बोल दूंगा इजीली ले लो करके, और वो भी तब लेना जब नीड लगे। ऐसा लगता है ना क्लास अच्छे से कर रखी है भाई, फिर सेल्फ प्रैक्टिस करो, self practice is the best thing. देखो मैं खुद ही बोल रहा हूँ तो तुम देख लो, ठीक है। मेरे को ऐसा कोई मजा नहीं आता कि तुम क्लासेस देखते हुए चलो, भाई मेन तुम्हारा पास होना इंपॉर्टेंट है, तो तुम्हारे पास होने के लिए जो तुमको सूटेबल लगता है तुम वो करो बिंदास, कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। और लेना है तो बीबी वर्चुअल पे अवेलेबल है, वो ले सकते हो। और अगर ऐसा ही सिर्फ प्रैक्टिस की जरूरत है तो वो तो जितना ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। अच्छा, जिसने पहले क्लासेस वगैरह ले रखी है, बुक्स लेने का जरूरत है क्या? तो मैं बोलूंगा देखो अगर आपके पास एडिशन फोर या एडिशन फाइव है तो आप क्वेश्चन बैंक नया बाय कर लेना। क्यों मैं बताता हूँ क्यों, क्योंकि है ना फिर वरना आपके पास देखो पीडीएफ बहुत सारी जनरेट हो जाएगी, फोर टू फाइव का ट्रांजिशन, फाइव टू सिक्स का ट्रांजिशन, सिक्स टू सेवन का ट्रांजिशन, सब बहुत हो जाएगा। तो सिर्फ क्वेश्चन बैंक नया बाय कर लो, कंसेप्ट बुक पुरानी चल जाएगी। अगर आपके पास एडिशन सिक्स है तो आपको कुछ भी नया बाय करने का जरूरत नहीं, ना ही क्वेश्चन बैंक बाय करने का जरूरत है, ना ही कंसेप्ट बुक बाय करने का जरूरत है। क्यों? क्योंकि अभी लेटेस्ट एडिशन सेवन चल रही है मेरी, तो सिक्स से सेवन का जो ट्रांजिशन है वो आपको मैंने अभी दिखाया ना, वो यही तो है, ये वाला जो पीडीएफ आपको मैं दिखा रहा था वो यही तो ट्रांजिशन पीडीएफ है, तो आपको वापस से लेने का जरूरत नहीं है। Is this clear to everyone? Yes, perfect, चलो ठीक है। उसके अलावा सर अभी एफआर को जब रिवाइज करेंगे तो कैसे रिवाइज करें, रिवीजन वीडियोस वगैरह यूज करें क्या? जिस टॉपिक में आपको नीड लगती है आप रिवीजन वीडियोस देखो और फिर ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो, लिख के प्रैक्टिस करना। एटलीस्ट जो मैंने क्लास में बताता ना एलडीआर, उसको लिख के करना, बाकी रिफर करोगे तो भी चलेगा, ठीक है। सर सारे क्वेश्चन करे क्या? Depends on the time you have, जितना टाइम है उतने ज्यादा क्वेश्चन देखते हुए चलो। टाइम का कंस्टेंट हो, जितने मैंने बताया उतने कर लेना। देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इसमें सिलेक्टिव स्टडी करो या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नामक कोई चीज नहीं होती है, ठीक है। जब मैं भी क्लास में एलडीआर मार्क कर रहा था, एलडीआर मतलब क्या होता है कि वो सपोज ये फिफ्टी में से वो ट्वेंटी क्वेश्चन है जो आपके सारे कंसेप्ट कवर करते हैं, तो वो क्वेश्चन आइडेंटिफाई करना, उसको एटलीस्ट लिख के कर लेना।
बाकी क्वेश्चन टाइम है तो लेते हुए चलो, लेते हुए चलो, लेते हुए चलो, उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। और रिवीजन वीडियो सर कौन से रिफर करे, जो मेरे ऑलरेडी यूट्यूब पे वो आप रिफर कर सकते हो। मैं न्यू भी अपलोड करूंगा, बट जैसे मैंने बताया एफआर में इंडेक्स एज कुछ चेंज नहीं हो गया है, बराबर, इंडेक्स तो इंडेक्स ही है ना, तो आप पुराने भी देख सकते हो, जो मैं नए डालूंगा बाद में आप नए वाले भी रिफर कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अच्छा, ये सब के साथ सर हमको आरटीपीज वगैरह कवर करनी चाहिए कि अलग से? तो मैं मानता हूँ आरटीपीज आप फर्स्ट टाइम में नहीं करोगे तो भी चलेगा, जब सेकंड रिवीजन करोगे सब्सिक्वेंटली तब आप आरटीपीज उठा लेना। बट फिर भी इसी वीडियो में बता कर रखता हूँ कितना उठाना है आपको आरटीपीज। तो आप आरटीपी तीन अटेम्प्ट के एटलीस्ट कर लेना, अगर आपका अटेम्प्ट मई 24 में, तो मई 23 की और नवंबर 23 की आरटीपी मैंने यूट्यूब पे करा रखी है पूरी की पूरी, तो आप वहां से देख लेना। मई 24 की जब आरटीपी आएगी तो वो भी मैं ही यूट्यूब पे करा दूंगा आपको, तो वो आप वहां से कवर कर लेना, ठीक है। ये सेकंड रिविजन में आप कर सकते हो। तो मोटा मोटी अगर समराइज करना हुआ तो चेंजेस का बता दिया आपको मैंने, MCQs कैसे टैकल करना बता दिया, प्लानर दे दिया। अच्छा, चेंजेस वगैरह जो है अमेंडमेंट्स, या पहले एक बार एफआर पढ़ लो फिर चेंजेस देखना। अभी चेंजेस देखोगे तो याद ही नहीं है एफआर, तो कैसे समझेगा चेंजेस वगैरह, ठीक है। तो पहले पढ़ लो एफआर, फिर चेंजेस देखना, फिर MCQs तभी करना। प्लानर आपको पढ़ने के लिए दे दिया है, इसके रिगार्डिंग आपको मैंने गाइड कर दिया है। उसके अलावा एफआर को रिवाइज कैसे करना है मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। क्वेश्चंस कितने करूं कैसे करूं वो आपको मैंने सब समझा दिया है। आरटीपीस कितनी करनी है, कब करनी है बता दिया है। सर और कुछ बोनस टिप देना चाहोगे क्या? एक ही बोनस टिप है मेरे पास आप सबके लिए। जब आप सेकेंड रिवीजन करोगे, मतलब इसके बाद जो अगला रिवीजन करोगे, मॉक टेस्ट दे दो यार प्लीज, ठीक है। सर मॉक टेस्ट कौन सा दे, आप निकालोगे कोई मॉक टेस्ट? भाई मैं बताऊं क्या, किसी का कोई मॉक टेस्ट लेने का जरूरत नहीं है। तुम icai का मॉक टेस्ट दो ना यार, icai निकालेगी ना मार्च के महीने में मॉक टेस्ट, वो दे देना, बट अभी नहीं बाद में दे देना, लेकिन दे जरूर देना हर सब्जेक्ट में, सिर्फ एफआर के लिए नहीं। जितना मॉक दोगे उतना आप कंफर्टेबल एग्जाम में फील करोगे, क्योंकि मॉक में भी दो तीन क्वेश्चन तो नए दिखेंगे ना, तो नए क्वेश्चन में अपन फुल स्कोर करने का नहीं देख सकते, लेकिन चालू करना खत्म करना वो तो देख ही सकते हैं ना यार, ध्यान रखना, ठीक है। और एक बात समझ के चलो, देखो कभी भी आपको लगता है ना कि सर पेपर नवंबर 23 का जैसा आया था, अगर वापस वैसा पेपर आया तो भाई icai ने तुमको बता दिया कि वो पेपर का लेवल अच्छा ही पूछेगा। तो जब ऐसा पेपर आता है ना तो आपको एक बात समझ ली है कि आपको हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड नहीं चाहिए बाबा। तुमको कभी बोला है किसी ने फुल लाना है तुमको? नहीं ना। जब पेपर वैसा भी पेपर था ना तो उसमें भी 45 से 50 मार्क्स का क्वेश्चन डायरेक्ट था। आप बोलोगे नहीं नहीं सर ऐसा मत बोलो, आप झूठ मत बोलो, जाके देख लो 40 45 मार्क्स का आपको दिखेगा। जो डायरेक्ट क्वेश्चंस थे, आप मैनेजेबल क्वेश्चंस थे वो वाले, उसमें आपको फुल स्कोर करना है। बाकी जो बाकी 50% पेपर था उसमें आप थोड़ा बहुत स्टेप चालू करोगे, क्वेश्चन थोड़ा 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 करके भी जाओगे, एग्जाम्पशन तक पहुंच जाओगे। और बाई चांस अगर पेपर अपने कंफर्ट जोन का आ गया फिर तो अपन रॉक कर देंगे उसके अंदर। तो ये आपका माइंडसेट होना चाहिए। तो टेंशन किसी का मत लो, आपको किसी पेपर में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड नहीं चाहिए, आपको अच्छे से अच्छे पेपर में, प्रैक्टिकल पेपर में सेवेंटी सेवेंटी फाइव चाहिए रहेगा, थियरी पेपर में भाई भगवान की देन है सिक्सटी आता तो मजा ही आ जाए, बाकी पचास में भी अपन खुश है, बराबर। तो ये कंफर्ट जोन लेके चलो, बफर है अपने पास, तो उस तरीके से प्रिपेयर करो। अपने को कोई सब्जेक्ट में लेजेंड नहीं बनना है, बराबर, अपने को आठों पेपर में डिसेंट रहना है, तो अपन आराम से निकल जाएगा, मतलब छह पेपर है जो भी है ऐसा, ठीक है। Is this clear to everyone? तो I hope I was able to guide you properly in this video.
अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा और आपको लगता है आपके कोई फ्रेंड्स स्टकअप है एफआर को लेकर, तो ये वीडियो भी जरूर शेयर करना उनके साथ। लास्ट में बोलूंगा प्लीज़ अच्छे से मेहनत करो, आपको कोई टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। टाइम पे जो भी सब्जेक्ट का गाइडेंस है वो सब मैं देता रहूंगा, रिवीजन वीडियो जो भी रेलिवेंट है मैं डालता रहूंगा और मैं रेलिवेंट चीज़ें डालूंगा इसके ऊपर, आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना और ये सब जो भी फ्री नोट्स है वो मेरे टेलीग्राम पे, तो आप टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन कर लो और वहाँ रह सकते हो, ठीक है। हाँ, बाई चांस अगर क्लासेस वगैरह की जरूरत है तो B B virtual dot com पे अवेलेबल है, वहाँ से एनरोल कर सकते हो, जरूरत है तो ही एनरोल करना, ठीक है। चलो तो इसी बात पे सेशन करते रैप अप। शुक्रिया everyone, thank you so much, I hope this was helpful, thank you, bye bye everyone, take care, see you.